बाड़मेर के सोनड़ी गाँव में कोयला खनन परेशानी का सबब बन रहा है। यहाँ Rajasthan state mining mineral limited की ओर से कोयला खनन किया जा रहा है, लेकिन खनन के दौरान केमिकल युक्त अपशिष्ट जल के निकलने से किसानों की हजारों बीघा की जमीन बंजर हो चुकी है। इसके अलावा गाँव में 600 बीघा गोचर जमीन भी अपशिष्ट जल से खराब हो चुकी है। किसानों का कहना है कि हम पिछले पांच सालों से समस्या के समाधान की मांग उठा रहे हैं, लेकिन कोई हल नहीं निकल रहा है। न तो खेती हो पा रही है, न ही मवेशी पाले जा सकते हैं। इस पूरे हालात का जायजा लिया सहयोगी ASHOK SHERA ने।
यहाँ से जितनी तक जा रही है आप देख पा रहे हैं कि यहाँ की जो जमीन है वो सारी बंजर नजर आ रही है। यह जमीन शुरू से ही बंजर नहीं थी, यहाँ पर कुछ नहीं होता था, ऐसा नहीं है। यह जमीन वर्ष 2014 से बंजर बन गई है। कारण इसका यह है कि यहाँ पर RSMML कंपनी द्वारा कोयला खनन का काम किया जा रहा है। वो कंपनी जो वहाँ लवणीय पानी इकट्ठा होने के बाद लोगों के खेतों में छोड़ देती है और केमिकल युक्त इस पानी से इस जो ज़मीन है वो पूरी बर्बाद हो चुकी है, या यूँ कहें ज़मीन पूरी बंजर हो चुकी है। किसानों का ऐसा कहना है कि इस यहाँ ज़मीन यहाँ पर 600 बीघा है वो गोचर जमीन है और इसके आसपास हजारों बीघा किसानों की खातेदारी जमीन भी है, वो इस पानी के कारण पूरी तरह से बर्बाद हो चुकी है। किसानों ने कई बार इसको लेकर आंदोलन भी किए, कंपनी के अधिकारियों से मिले, प्रशासनिक अधिकारियों से मिले, लेकिन अभी तक कोई उनका सॉल्यूशन नहीं हुआ है। अब आप देखिए कि यहाँ पर जो किसान हैं यहाँ पर आए हैं, एकत्रित हुए और किसानों का कहना है कि हम इसको लेकर आगे आंदोलन करेंगे। यहाँ तक कि किसानों ने यह भी कह दिया है कि हमारे समय रहते अगर हमारा निस्तारण इसका समस्या का नहीं हुआ तो हम लोग दूसरा कदम भी उठा सकते हैं। कुछ किसानों से बात करने की कोशिश करेंगे। अ, सर, क्या नाम है आपका और क्या समस्या है?
मेरा नाम दलपत सिंह है। ये 2014 से माइंस जब स्थापित हुई है उससे लेकर के आज दिन तक तो पानी की ये समस्या हमारे लिए एक आ, मानसिक रोग बन गया है और ये ज़मीन सारी हमारी बंजर हो चुकी है और खातेदारी ज़मीन भी हमारी बंजर हो चुकी है। न तो हम मवेशी रख सकते हैं, न हम खातेदारी ज़मीन पर कोई खेती कर सकते हैं। अब हमने ये उच्च अधिकारी को बता करके कई बार हमने अवगत करा चुके हैं, लेकिन इसका कोई सॉल्यूशन नहीं हुआ है। अब हमने ये एक निर्णय लिया है कि दो चार दिन में हम बैठ के एक आंदोलन के लिए रणनीति तैयार कर रहे हैं। उसमें करीबन लगभग यहाँ के करीब दस पंचायतें वो सारे लोग एकत्रित होकर के इस आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं।
बिल्कुल। एक और अंकल है, बा है, अ, क्या नाम है दादा आपका?
अजबगढ़।
अच्छा, क्या समस्या आ रही है? किसान आप लोग हैं और यहाँ मवेशी रखते थे और अब पूरी जमीन खराब हो चुकी है, तो क्या दिक्कत आ रही है?
अरे मोरे खड़ हुए नहीं, पानी है केमिकल वालो खारो जहर आवे, हमें मैं की करो ये जगह आत्महत्या करना हारियोड़ा में तो आखिर में जे कोई भी आदमी मुँह तो या तो नेता माथे से का कंपनी माथे।
बिल्कुल, बहुत, अ, यहाँ स-, समस्या किसानों को आ रही है। एक और भाई साहब है, सर आपका क्या नाम है और क्या समस्या मुख्यतः कंपनी के अधिकारियों से कितनी बार आप लोगों की बात हुई?
मेरा नाम गैमर सिंह है। मैं 2014 से लगा करके डेली चक्कर मारता हूँ, लेकिन हुआ कुछ नहीं।
अब क्या है, नेताओं से मिल रहे हैं, अधिकारियों से मिल रहे, क्या कह रहे हैं वो लोग?
वो कुछ नहीं कह रहे हैं कि ये सरकार की कंपनी है, अब मैं क्या करूं, ऐसे करके। एसडीएम साहब खुद आया यहाँ, मौका दे के खराब बताया, खेत खराब बताया, लेकिन हुआ कुछ नहीं।
युवा और किसान एक साथ होकर के तीन दिन का टाइम दे रहे हैं। यदि इसमें हमारे को समय रहते जवाब नहीं दिया तो फिर कंपनी का गेट बंद होगा और तीन दिन में यदि कोई किसान ने आत्महत्या कर ली तो उसका जवाबदार गवर्नमेंट होगा या तो फिर आर एस एम कंपनी होगी।
ASHOK SHERA, First India News, Barmer.